सारांश में आपका हरदिक स्वागत प्राचीन मानेताओं के अनुसार प्रतेक हिंदू के घर के आंगन में तुल्सी का एक पौधा अवश्य होना चाहिए तुल्सी की गंध लेकर वायू जिस दिशा में जाती है वह दिशा तथा वहरेने वाले सभी प्राणी पवित्र और दोश्रहित हो जाते हैं जिस स्थान पर तुल्सी का पौधा होता है वहां ब्रह्मा, विश्नु, शिवादी समस्त देवों, पुषकर आदी, तीर्थों एवं गंगा आदी सरिताओं का निवास होता है अत एव तुल्सी की पूजा अर्चना करने से समस्त देवों के पूजन का फल प्राप्त होता है कार्तिक मास में तुल्सी का रोपन, सिंचन, दर्शन एवं ध्यान करने से अनेक योगों के पाप नश्ट हो जाते हैं तुल्सी सोभाग्य दायक और विपत्ती विनाशक है इसे भगवान श्री कृष्ण के चड़नों में चड़ाने से मुक्ती प्राप्त होती है तुल्सी के बिना सभी कर्मकांड बेर्थ हो जाते तुल्सी वन की चाया में किया गया इश्राद पित्रों के लिए विशेश रूप से त्रिप्ती कारक होता है जो दान तुल्सी के सन्योग पूर्वक किया जाता है वे अपार फल दाई होता है अकाल मृत्युम हरणम सर्व व्याधी विनाशनम चरणामरित देते हुए पुजारी लोग इसलिए यह मंत्र पढ़ते हैं कि तुल्सी दल के समिश्रन से चुलू भर चरणामरित ही असमय की मौत से बचाता है और सब व्याधियों का विनाश कर देता है अगर आपको यह हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल सारांश को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद